आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, तो यहाँ इस क्वेश्चन हमसे पूछा गया है कि एक galvanometer में जो हमारे मैग्नेटिक pole pieces होते हैं, ठीक है, उनको concave क्यों बनाया जाता है। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे शेप है हमारे पास, राइट, वो कुछ इस तरह से है, ओके। तो ये शेप का रीज़न क्या होता है कि ताकि मेरी मैग्नेटिक फील्ड है जो वो स्ट्रांग रहे, ठीक है, यूनिफॉर्म रहे और रेडियल रहे, ठीक है। Because देखो अगर इन तीनों में से अगर वो यूनिफॉर्म नहीं होगी, ठीक है, और रेडियल नहीं होगी, तो क्या होगा कि जो मेरा कॉइल में फोर्स प्रोड्यूस होगा, जो टॉर्क प्रोड्यूस होगा, ठीक है, सपोज करो यहाँ पे मेरा मैग्नेटिक फील्ड है, ओके, ये मेरी मैग्नेटिक फील्ड है, जो मेरा टॉर्क प्रोड्यूस हो रहा है कॉइल में, यहाँ पे इसको हम रेड से ड्रॉ कर लेते हैं, राइट। तो because अगर ये यूनिफॉर्म नहीं होगी तो एक एक्सटर्नल फोर्स आएगा इसके ऊपर, ठीक है, टॉर्क के ऊपर, जो इसको प्रोहिबिट करेगा और मेरी रीडिंग मुझे galvanometer की जो दिखनी चाहिए थी उससे कम दिखेगी, ठीक है, या फिर उससे ज़्यादा भी दिख सकती है, ठीक है। तो इसकी वजह से मेरा galvanometer ठीक से वर्क नहीं करेगा, राइट। तो इसी वजह से हम जो हमारे pole pieces होते हैं, मैग्नेटिक pole pieces, उसको हम concave लेते हैं ताकि हमारी फील्ड जो है यूनिफॉर्म, स्ट्रॉन्ग और रेडियल रहे, ओके।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।